सब्सक्राइब कीजिए Fk guru चैनल को और बेल आइकन को भी दबा दीजिए हमारे लेटेस्ट वीडियो देखने के लिए। चलिए दोस्तों, हम आगे चलते हैं।
हेलो दोस्तों, आप देख रहे हो Fk guru चैनल। दोस्तों, अगर ये चैनल आप सब्सक्राइब नहीं किए तो प्लीज सब्सक्राइब करिए, वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए। दोस्तों, आज हम बात करेंगे मधुमक्खी पालन के बारे में। इससे पहले हमारा एक और वीडियो बन चुका है मधुमक्खी पालन के बारे में, ये दूसरा वीडियो है, दूसरा भाग है। आज हम बात करेंगे इसमें डब्बा और मौसम, खर्च, मुनाफा और बीमारी के बारे में। पांच चीज के बारे में हम आज आपको डिटेल बताएंगे। तो अगर ये चैनल आप सब्सक्राइब नहीं किए तो सबसे पहले आप सब्सक्राइब कर लीजिए कि ऐसा वीडियो आपको आगे भी देखने में दिक्कत ना हो। सबसे पहले आज हम बात करते हैं डब्बा। डब्बा डब्बा आपको दो टाइम के हिसाब से मिल सकता है। एक जो विदाउट सीजन, यानी जिस सीजन में नहीं है तो उस टाइम में सस्ता मिलेगा आपको, जब सीजन है तो उस टाइम में आपको महंगा मिलेगा। यानी कि मार्च के बाद आपका वो जो डब्बा है जुल, जुलाई अगस्त तक आपको 1500 से 2000 के लपेट में मिलेगा। वही चीज आपको जब सीजन चालू हो जाता है अगस्त के बाद सितंबर, अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर, जनवरी, उसमें आपको 2500 से 3000 मिलेगा। क्योंकि अगर मान लीजिए आप विदाउट सीजन खरीदते हैं तो उसमें आपको जो मधुमक्खी है उसको जिंदा रखने के लिए आपको कम से कम चीनी देना होगा, वो मधुमक्खी जिंदा रहेंगी, क्योंकि उस टाइम में फूल नहीं मिलते हैं। उनको जिंदा रखने के लिए आपको शुगर जो होता है चीनी देना पड़ेगा, या मिश्री भी आती है, मिश्री भी देना पड़ेगा आपको। वहीं हम बात करते हैं अगर हम सीजन में लेते हैं तो हमको क्या होगा, जो भी लेके आएंगे वो डायरेक्ट वो काम करके जो फूल निकलेगा उसमें रस निकाल कर वो अपना काम करेंगे और अपने जिंदा रहने के लिए खाना जो होता है वो लोग का वो खाएंगी पिएंगी, तो उसमें वही होता है। इसीलिए 1000 का लपेट में आपका चीनी भी लग जाएगा, समझिए सेम ही है। अगर आप चालू करना चाहते हैं तो सबसे पहले आप सीजन के टाइम में चालू कीजिए, क्योंकि आपको पूरी जानकारी मिलती रहेगी, देखने को मिलेगा कि आप वहीं अगर आप सीजन में मान लीजिए चालू कर लिए तो आपको 15 दिन में आपका शहद एक बार निकलता है, महीने में दो बार आपको शहद निकलेगा। तो आप सीजन में मान लीजिए आपको 3000 का डब्बा मिला तो आप सीजन में ही कोशिश कीजिए चालू करें।
समझे? और आपको सबसे बड़ी बात यह है कि आपको ये जो बिजनेस है बहुत कम डब्बा से भी चालू कर सकते हैं, दस डब्बा, बीस डब्बा, पचास डब्बा, मगर ज़्यादा डब्बा रखने से ये होगा कि आपको ज़्यादा इनकम आएगी। कम डब्बा रहेगा तो कम इनकम आएगा, इसके लिए ज़्यादा डब्बा लोग रखते हैं। मगर आप नया चालू करते हैं दस डब्बा से चालू करें, तीस हज़ार रुपया लगाएं और चालू करें। उसमें आप एक चीज़ आपको जरूरत पड़ेगा, आपको एक मशीन की, जो मधुमक्खी का रस निकालने का होता है, जो शहद निकालने वाला मशीन होता है, वो उसकी लगभग अभी दाम है पाँच से छः हज़ार रुपया पड़ेगा आपको। तो आप वो मशीन खरीद सकते हैं। तो मैं हम आपको डब्बा के बारे में बता दिया, और डब्बा में मैं आपको एक बार और बता दूं, अगर आप एक सीजन में एक डब्बा खरीदें तो आपको अगला साल वो तीन डब्बा हो जाएगा, क्योंकि मधुमक्खी जो रानी मक्खी होती है बच्चा देती है, और वो बच्चा जब देगी तो बढ़ेगा, बढ़ेगा तो आप उसको दूसरा डब्बा में आप शिफ्ट कर सकते हैं। मान लीजिए एक डब्बा के अंदर नौ या दस जाली है, जो फ्रेम होता है नौ दस फ्रेम है, तो आप दो से तीन फ्रेम उसमें देखिए ज़्यादा हो गया, दो से तीन फ्रेम दूसरे डब्बे में लगा दीजिए और दो खाली लगा दीजिए। उससे क्या होगा कि आपका कम से कम तीन डब्बा रेडी हो जाएगा, यानी दो एक वो तीन, पूरा अगला साल वो तीन डब्बा हो जाएगा, एक डब्बा जो है तीन डब्बा हो जाएगा। क्योंकि रानी मक्खी का काम है बच्चा देना, और मादा मक्खी रहते हैं, उसके बाद बाकी जो रहते हैं वर्कर रहते हैं, उनका काम है फूल जो रस जो भी है वो लेके आना, यानी कार्य करना उनका काम रहता है। रानी मक्खी का काम है बच्चा पैदा करना, एक दिन में कम से कम पंद्रह सौ से दो हजार बच्चा अंडा देती है, तो रानी मक्खी का काम वो है। और अब हम बात करते हैं सबसे मौसम के बारे में। ये जो ठंडी के मौसम में ये होता है, यानी कि नवंबर से चालू होता है, मार्च पंद्रह या फिर मार्च लास्ट तक चलता है। क्योंकि मधुमक्खी को चाहिए फूल, किसी भी चीज का फूल हो, आम और गुलाब छोड़कर, क्योंकि आम और गुलाब में रस नहीं होता है। बाकी कोई भी फूल हो, सरसों हो, पेड़ हो, लीची हो, सर, ये शीशम हो, जामुन हो, या बहुत सा फूल होती है, बाजरा हो, तो उसका ये रस वो लेके, नीम हो, उससे वो मधुमक्खी का जो शहद बनाती है। मगर सबका अलग अलग हो जाएगा, अगर जामुन का है तो अलग होगा, नीम का है तो थोड़ा सा अलग हो जाएगा, और कलर भी अलग होता है। ये बात आपको ध्यान देना है। तो आप इस चीज को चालू कर सकते हैं। अब हम बात करते हैं खर्च के बारे में। तो एक मान लीजिए, अब मैं आपको बताया था एक डब्बा अगर सीजन में चालू करते हैं तो एक डब्बा में आपको तीन हजार रुपया लगेगा। दस डब्बा करते हैं तो तीस हजार रुपया हो गया, पाँच हजार रुपया का मशीन हो गया, एक हजार रुपया आप फालतू मान लीजिए, यानी कि आप मास्क को मान लीजिए।
तो आपका ये पूरा जो है छत्तीस हज़ार, चालीस हज़ार रुपये मान लीजिए। एक डब्बा में आपको कम से कम पचास के जी शहद निकलेगा। एक डब्बा में आपको पचास के जी शहद निकलेगा। दस डब्बा में आपको यानी कि पाँच सौ के जी शहद निकलेगा। तो पाँच सौ के जी को आप हंड्रेड गुना कर लीजिए, आपको जो भी होगा बेनिफिट आपको आएगा, उसमें से आप उसमें जो भी खर्चा होता है उसको निकाल दीजिए। ज़्यादा डब्बा रहेगा तो आपको ज़्यादा डब्बा जो होता है, ज़्यादा प्रॉफिट होता है। तो आप इस चीज़ को ध्यान देना है आपको। अब हम बात करते हैं बीमारी। बीमारी में ज़्यादातर करके माइकल होती है, माइल सॉरी माइल का बीमारी होता है। उसमें भी अगर चाहते हैं तो आप उस डब्बे में दो तीन सरसों रख, ये जो लहसुन होता है, लहसुन रख दीजिएगा तो भी बीमारी नहीं होता है। तो सबसे बड़ी आपको बेनिफिट क्या है, आपका जो बेनिफिट हो रहा है वो है, उसके बाद जो डब्बा बढ़ रहा है वो बेनिफिट होगा। आप उस डब्बा को बेच भी सकते हैं। सीजन में उसको आप तीन हज़ार के लपेट में डब्बा को बेच सकते हैं। तो दो डब्बा आपको तीन हज़ार, छः हज़ार रुपया हो गया, छः हज़ार, सात हज़ार रुपये में आपको दो डब्बा बिक सकता है। तो ये सब आपको ध्यान देना है, वही आपका मुनाफा भी होगा। तो आप, मगर एक बात आपको ध्यान रखना है, फूल जो होता है फूल मिलना चाहिए। फूल मिलना बहुत जरूरी है। किसी चीज का फूल होगा तभी वो आपको स्वाद निकलेगा। ये नहीं कि पचास के जी मैं बोल दिया तो पचास के जी बिना फूल के सीजन में ही निकल गया। ये पाँच से छः महीना ही ये शहद पैदा करती हैं। तो आपको जहाँ फूल हो तो बहुत से जो भी देखा जाता है, जो भी ये जो ये बिजनेस करते हैं तो वो डब्बा चेंज करते रहते हैं। जिस एरिया में जिस टाइम में फूल है उस टाइम उस एरिया में वो लोग डब्बा लेके जाते हैं। लगभग ये अगर आप एक सीजन में तो आपका डब्बा का बेनिफिट निकालना है जो लागत लगा है, दूसरे सीजन में आपको कम से कम मेरे यहाँ जो जानकारी के हिसाब से पूरा सात सौ रुपया खर्चा होगा आपको। यानी उस डब्बा को ले जाना, आदमी ये मिलाकर सात सौ रुपया खर्चा है। इसलिए कि आपको एक बार तो आप डब्बा खरीदे एक साल में, दूसरी बार तो आपको डब्बा खरीदना नहीं है, वो तो खुद बढ़ गया यानी ज़्यादा हो जाता है। तो दूसरी बार दूसरे साल से आपको बस एक डब्बा में सात सौ रुपया खर्चा होगा, बाकी उसका जो भी होगा बेनिफिट, यानी पचास के जी निकल रहा है तो पचास के जी के हंड्रेड से मान लीजिए पाँच हजार रुपया हुआ, हजार रुपया निकालते तो चार हजार रुपया आपको बेनिफिट होता है। तो ये सब आपका बेनिफिट है, अच्छी बेनिफिट है। और मैं आपको और भी कुछ जानकारी दूंगा, तो इसके लिए मैं हमारा तीसरा जो वीडियो आने वाला है वो पहला देखना जरूर आप देखिए, तब आपको पूरा प्रक्रिया समझ में आएगा। पहला जो मेरा वीडियो है जरूर देखिए, तब आपको। और मैं एक बात आपको और बता दूं कि जो भी फ्रेम होता है, जो डब्बा के अंदर फ्रेम होता है, एक फ्रेम में तीन सौ से पाँच सौ मधुमक्खी होते हैं, मक्खी जो होती है, यानी पूरा डब्बा में चार हजार से पाँच हजार मक्खी होती है।
तो आप ये जान लीजिए और आप तीसरा वीडियो का इंतज़ार कीजिए, जल्द तीसरा वीडियो आएगा और पहला वीडियो आप ज़रूर देखें। और मैं आशा करूँगा कि आप ज़रूर ओपन कीजिए आप मधुमक्खी पालन, ये एक अच्छा बिजनेस है। ओके दोस्तों, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।